दोस्तों, मैं एपी विश्वकर्मा स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब मंच पर। और दोस्तों, आज का वीडियो जो है एक इम्पॉर्टेंट वीडियो है और ये आपके लिए फ्रूटफुल है, क्योंकि इस वीडियो में हम शेयर करेंगे कि अगर आप एक एरिया सेल्स मैनेजर हैं तो आप RSM कैसे बन सकते हैं फार्मा कंपनी में। कल के मेरे वीडियो में था कि आप मेडिकल रैप से कैसे आर एरिया मैनेजर सेल्स बन, बन सकते हैं, ASM बन सकते हैं। आज के वीडियो में है कि अगर आप एक एरिया सेल्स मैनेजर है, ASM है, तो RSM कैसे बन सकते हैं फार्मा कंपनी में। तो दोस्तों, अगर आप कोई ASM है तो आपके लिए वीडियो इंपॉर्टेंट है। आप इस वीडियो को रिक्वेस्ट है कि बिना स्किप किए हुए देखिए, आपको इससे बेनिफिट होगा और you can go ahead in your life. तो सबसे पहली बात करना है दोस्तों कि अगर आप ASM बने हैं तो आप मान के चलिए कि आपने अच्छा काम किया है कंपनी में, तभी आपको कंपनी में अपग्रेडेशन मिला है, प्रमोशन मिला है और कंपनी ने आपको रिकॉग्नाइज़ किया है। तो अब आपका एक गोल होना चाहिए कि आप कैसे फटाफट कंपनी में जो है मतलब एरिया सेल्स मैनेजर से रीजनल सेल्स मैनेजर बने, ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहला स्टेप ये होना पड़ेगा दोस्तों कि आपको जो है नंबर वन, जब आप ASM बनते हैं तो आपके बहुत सारे कलीग्स लोग जो हैं, आपके बहुत सारे ऐसे लोग भी होंगे जो आपको पहले से बहुत दिनों से जानते होंगे और वो आपको report करेंगे। तो उसमें आपको नंबर वन काम करना है, आपको एकदम आप ये बात को गांठ बांध के रखिए कि सबसे पहले don't mixed up with your subordinate. कभी भी अपने सबॉर्डिनेट से जब आप ASM बन जाते हैं तो आप एक मैनेजमेंट का पार्ट हो जाते हैं दोस्तों। और मैनेजमेंट का पार्ट होने का मतलब है कि आप कभी भी अपने सबॉर्डिनेट से जब मिल जाते हैं, हैंड्स एंड ग्लव्स हो जाता है, जब कुछ गलत काम में इन्वॉल्व हो जाते हैं या उसके इन्फ्लुएंस में आ जाते हैं, तो आप यकीनन मान के चलिए कि अगर आप एक मेडिकल रैप के साथ या अपने सबॉर्डिनेट के साथ अगर आप कोई एक गलत काम करते हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि आप उस सबॉर्डिनेट को, अपने मेडिकल रैप्स को हंड्रेड गलत काम करने के लिए उसको आप उस्का रहे हैं, उसको बढ़ावा दे रहे हैं और वहाँ आप कुछ नहीं कर सकते हैं, हेल्पलेस हो जाइएगा। इसलिए जैसे ही आप ASM बनते हैं तो अपने आप में स्ट्रिक्ट रहिए, अपने आप में बिल्कुल कुछ मामले में एकदम अडिग रहिए और वहाँ आपको कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करना है। जब आप थोड़ा काम करेंगे कंपनी में, ठीक से काम करेंगे कंपनी में, तो इंटीग्रिटी के साथ काम करेंगे तो आपके जो subordinates हैं वो भी आपको फॉलो करेंगे दोस्तों। तो सबसे पहला काम करना है कि आपको कभी भी अपने सबॉर्डिनेट के साथ आप मिक्सड अप नहीं होना है दोस्तों। ये बात आप गांठ बांध के रखिए और ये जिस दिन आप कर लीजिएगा फुलफिल, आपको ज़िंदगी में ग्रो करने से, आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता है।
नंबर टू, आपका टारगेट वर्सेस achievement. ऑब्वियसली चूंकि ये सेल्स लाइन है दोस्तों, तो यहाँ तो टारगेट और सेल्स तो रहेगा ही, और सबका पैरामीटर वही है कि आप टारगेट और achievement कितना करते हैं, वही आपका पैरामीटर है, वही आपकी एक्सेलेंसी है। उसमें आपको जांचा परखा जाएगा कि आप कंपनी के लिए कितना कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, कंपनी के लिए क्या कर रहे हैं। That is important दोस्तों। तो आपका टारगेट वर्सेस achievement में कम से कम, ऐसे तो लोग कहते हैं कि तीन साल में एरिया मैनेजर से RSM बन जाते हैं, लेकिन मान के चलिए, हम मान के चलते हैं कि अगर आप कितना भी बढ़िया काम कीजिएगा तो करीब करीब पाँच साल तो लग ही जाता है, थ्री टू फाइव ईयर्स लग जाता है। तो आपका पिछले तीन साल का जो ट्रैक रिकॉर्ड है, सेल्स का जो ट्रैक रिकॉर्ड है, बिल्कुल excellent होना चाहिए दोस्तों। मतलब आप जो, अगर आपके मान लें अगर पांच लड़के हैं, आपके अगर टीम में अगर पांच लड़के हैं, दस लाख का अगर टारगेट है, तो आप प्रयास कीजिए कम से कम नाइन्टी परसेंट से ओवर, ऐसे तो हंड्रेड परसेंट होना चाहिए लेकिन नाइन्टी परसेंट ओवर जरूर रहिए, तो आप इस कंसिडरेशन में आ सकते हैं। और दो लाख का अगर आपका पीसीपीएम रहेगा, पीसीपीएम दो लाख के आसपास रहेगा, दो लाख रहेगा, और आपके जो कुछ लोग अदर्स एरिया मैनेजर्स तीन चार जो रहेंगे, उसके मान लिया आपसे कोई किसी का एक पच्चीस रहेगा या वन पॉइंट फाइव रहेगा, डेढ़ लाख सवा लाख रहेगा, तो वहाँ पे जैसे ही आपका पीसीपीएम आई होगा, आप कंपनी के नज़र में आने लगेंगे और आप ही का प्रमोशन के चांस बनने लगेगा और आप ASM से RSM बन सकते हैं दोस्तों। तो आपको मान के चलिए कि टारगेट वर्सेस achievement में तो कोई कंप्रोमाइज़ होता ही नहीं, चूँकि सेल्स लाइन में तो सेल is very important और प्राइम फैक्टर दोस्तों यही होता है इसमें, इसलिए इसमें कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। तीसरा होता है ये कि आप report एंड returns, ऑलरेडी चूंकि आप मेडिकल रैप से ASM बने हैं तो आपका ऑलरेडी अंडरस्टूड है कि आपका report returns सब सबमिशन अच्छा होगा, चाहे रिपोर्ट्स, चाहे डेली report हो या मंथली report हो, एक्सपेंस report हो, टूर प्रोग्राम हो, कोई कैंपेन का report हो, एक्टिविटी का report हो, सीएमई का report हो या सीआरएम का report हो, किसी भी तरह का रिपोर्ट्स होता है उसको आप सबमिट करना है timely दोस्तों। उसमें कोई कंप्रोमाइज़, जो कंपनी की जो डेडलाइन दिया होता है उसके अंदर आपको सबमिशन करना है और तो ही आप आगे बढ़ सकते हैं, क्योंकि report ही सब कुछ होता है दोस्तों। आप report भेजते हैं तभी कोई, माने अगर आप कहने का मतलब पटना में काम कर रहे हैं, कहने का मतलब लखनऊ में काम कर रहे हैं, और कोई अगर कंपनी मान ले अगर बेंगलोर का कंपनी है, मान ले मुंबई की कंपनी, थोड़े आपको देखने आ रहा है क्या कर रहे हैं, उसकी तो आँख कान सब समझिए कि आप report ही होता है ना। तो आप जब report भेजते हैं तो लगता है कि एवरीथिंग is okay और सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है, स्मूथ चल रहा है। इसलिए रिपोर्ट्स को टाइम पर भेजना वेरी वेरी mandatory है और इम्पोर्टेंट चीज़ है दोस्तों। चौथा होता है communication. Communication का मतलब ये होता है कि जब अपने आप, जब आप ASM बन जाते हैं तो जो आप मेडिकल रैप्स को जो आप कम्युनिकेट करते हैं, not only on WhatsApp, not only on SMS, not only on this that, ऐसा नहीं है।
आपको हर बात को उसके परफॉर्मेंस पे, उसके ग्रोथ के लिए, उसका जो सजेशन देना चाहते हैं, जो सलाह देना चाहते हैं, आप प्रयास कीजिए कि कम से कम ब्लैक एंड वाइट में रिटर्न में उसको दीजिए, उसको आप मेल दीजिए, मेल दीजिए, और नहीं तो जहाँ ज़रूरत पड़े उसको आप स्पीड पोस्ट रजिस्टर्ड लेटर दीजिए, क्योंकि लड़के को दुलारना, पुचकारना और कभी-कभी डराना और कभी-कभी कड़े एक्शन भी लेना एक ASM का काम होता है दोस्तों। तो जब तक आप ये सारा काम नहीं कीजिएगा, मोटिवेट करना है, गाइड करना है, उसको जहाँ गलती करे करेक्ट करना है, और अगर नहीं बने तो उसको फिर किकआउट भी करना है, ऐसा बात नहीं है, उसको एक्शन भी लेना है उस पर। एक ASM का यही फ़र्ज होता है, यही ड्यूटी होता है कि जो लोग लगता है कि अगर, अगर एक मतलब अगर कहने का मतलब एक तालाब में अगर एक सड़ी मछली है, अगर सारे अगर मछली को गंदे खराब कर देगा, अच्छा है वैसे मछली को निकाल भी दिया जाए, आउट भी कर दिया जाए, तो दुलारना, पुचकारना, उसको डराना, उससे प्यार से काम लेना, सब तरह से आपको रोल में आना पड़ेगा, आप तभी जाकर सफल हो सकते हैं। तो जैसा सिचुएशन हो उसके अकॉर्डिंगली आपको काम भी करना है, जहाँ मोटिवेट करना है मोटिवेट कीजिए, जहाँ पे उसको इनकरेज करना है इनकरेज कीजिए, जहाँ उसको लगता है कि नहीं थोड़ा सा उसको, माने एक्शन लेना ज़रूरी है वहाँ पर एक्शन लीजिए, जहाँ बहुत कड़े फाइनल एक्शन लेना है वहाँ वो भी लीजिए। एक ASM का तो यही रोल है। इसलिए आप सारा communication जब आप रिटर्न में कर पाइएगा तभी आपका एक डॉक्यूमेंटेशन तैयार हो पाएगा और उसमें आप, आप कुछ कर पाइएगा। नहीं तो ऐसे आप भरभली कितनों टेलीफोनिक टॉक कीजिए, कितनों बकवास कितने कीजिए, कितनों कुछ कीजिए, कोई, कोई वैल्यू नहीं है दोस्तों। आप व्हाट्सएप पर कितना भी लिखिएगा, कितना भी कुछ मैसेज दीजिएगा, एसएमएस पर कितना भी लिखिएगा, उसका कोई इंपॉर्टेंस नहीं हो दोस्तों, वो कहीं कुछ नहीं है। आप या तो उसको स्पीड पोस्ट, रजिस्ट्री पोस्ट या उसको मेल से दीजिएगा, तभी आपका एक डॉक्यूमेंटेशन तैयार हो पाएगा और ज़रूरत पर आप उसके लिए कुछ कर सकते हैं। इसलिए आपको उसको या तो ऐसे भी नॉर्मली भी उसके परफॉर्मेंस पे आप लेटर दीजिए, उसके आप कहाँ ग्रोथ है, कहाँ लूप होल्स है, कहाँ कमी है, कहाँ क्यों नहीं कर पा रहा है, कहाँ क्या दिक्कत है, उसको अपने समझ से जो आपको लगता है उसको एक ब्लैक एंड वाइट में आप कम्युनिकेट कीजिए, माने आप उस तरह से मतलब रिटर्न में। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। Communication is very very important, बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, बिल्कुल आपकी बात स्पष्ट होनी चाहिए और लड़का समझ सकते हैं, अंडरस्टैंड कर सके, इस तरह की बात होनी चाहिए दोस्तों। उसके बाद पांचवा आता है attrition रेट। दोस्तों आप में एक जब ASM बन जाते हैं तो देखा जाता है कि आपके अंडर चूँकि पाँच साल में बहुत सारे लड़के आएंगे जाएंगे, तो आपका काम होता है कि आप लड़के को कितना, कितना रिटेन कर पाते हैं। रिटेन मतलब लड़के को निकालना, टर्मिनेट कर देना, ट्रांसफ़र कर देना, not a solution. अगर आपके पास जो मेडिकल रैप्स मिला है उसको आप रिटेन कीजिए, उससे काम कराइए, that is important. ये आपकी कला को बताता है कि आप कितने अच्छे हैं, कितने कोऑपरेटिव हैं, कितने मेहनती हैं, कितना आप में लीडरशिप क्वालिटी है, सारी बात बताता है। इसलिए आप में कोई अगर लड़का देखिए, अगर दस में मान लीजिए एक लड़का छोड़ के जाए, दो लड़का छोड़ के जाए तो कोई बात नहीं है, लेकिन पता चला कि दस में अगर आपको आठ लड़का छोड़ दिया, मतलब कहीं ना कहीं लूप होल्स और गलती मतलब एरिया मैनेजर्स में ही है दोस्तों।
तो आप मान के चलिए कि अगर आपको attrition रेट बहुत कम होना चाहिए, आपको 20% तक तो चलेगा attrition रेट, 10 में अगर 2 जाएगा तो कोई उतना बात नहीं है, लेकिन आपका बहुत ज़्यादा अगर लड़के छोड़ के चले जाते हैं या नहीं टिक पाते हैं या रिटेन नहीं कर पाते हैं तो माना जाएगा कहीं ना कहीं लूप होल्स आप में है, इसलिए आपका attrition rate high नहीं होना चाहिए, that is important दोस्तों। उसके बाद छठा होता है इंसेंटिव। दोस्तों आप एज अ ASM जो है अपने लड़कों को मोटिवेट कीजिए, इंसेंटिव अर्न करें, और जब आपका मेडिकल रैप्स इंसेंटिव अर्न करेगा तो ऑब्वियसली आप भी इंसेंटिव अर्न करेंगे। और हमने बार बार बताया कि incentive is not only money, ये कंपनी का रिवार्ड होता है, एक सर्टिफिकेट होता है, ये कंपनी का रिकॉग्निशन होता है। ये जब आप फिर जब आप RSM बनिएगा तो आपको RSM बनने के साथ प्रोड्यूस कर सकते हैं कि हमको इतना इंसेंटिव मिला, और इंसेंटिव के ग्राउंड पे आपको एक रिकॉग्निशन मिलता है, कंपनी बारीकी से देखती है, वहाँ आपको RSM बनने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसलिए आप लड़के को भी इंसेंटिव अर्न कराइए और ख़ुद भी इंसेंटिव अर्न कीजिए, क्योंकि हम लोग जो फार्मा में है अल्टीमेटली हम लोग गोल तो पैसा कमाना भी है, हम लोग चाहें कि हम लोग फाइनेंशियली कैसे साउंड हो, तो अल्टीमेटली हम लोग तो मॉनेटरी बेनिफिट भी ज़रूरी है। तो इसलिए उसको आप प्रोत्साहन दीजिए, उसको बढ़ाइए, इनकरेज कीजिए और ख़ुद भी इंसेंटिव अर्न कीजिए। ये कंपनी के नज़र में आपको एक विन विन सिचुएशन रहेगा कंपनी के नज़र में आपके लिए। उसके बाद सातवां में होता है कि आपका मेडिकल रैप्स जो है कितना अपग्रेडेशन पाया। कोई अगर मेडिकल रैप्स हुआ, कितना मान ले सीनियर मेडिकल रैप्स हुआ, कितना एरिया मैनेजर्स हुआ, कितना मेडिकल रैप्स आपको डेवलप किया, तो आपके मेडिकल रैप्स जितना जब ऊपर आएंगे तब तो ऊपर जाइएगा। कोई अगर मेडिकल रैप्स मान ले अगर आपका आ, कहने का मतलब कंपनी का एक्सपेंशन हुआ, कंपनी का विस्तार हुआ, कंपनी का नया डिवीजन आया, जब आपका लड़का मेडिकल रैप्स एरिया मैनेजर बनेगा तब तो आपको RSM के चांसेस बनेंगे। तो आपका लड़का कितना अपग्रेडेशन मिला कंपनी आप, आपके मतलब आ, आपके अंडर में कितना लड़का आपका डेवलप किया, ये भी देखा जाता है दोस्तों। तो जितना डेवलप करेगा आप भी उतना डेवलप कीजिएगा, आप भी तरक्की कीजिएगा, उतना आप भी आगे जाइएगा। तो ये आपको ख्याल रखना है कि आपके अंडर में मैक्सिमम लड़के का अपग्रेडेशन हो, मैक्सिमम लड़के का प्रमोशन हो, मैक्सिमम लड़के का तरक्की हो, मैक्सिमम लड़के आगे बढ़े तो आप आगे बढ़िएगा दोस्तों। तो ये आपको ख्याल रखना है। आप ASM है तो लड़के को आगे बढ़ाना आपका ड्यूटी है, तब आप RSM बन सकते हैं। ये क्राइटेरिया है दोस्तों। और आठवां इंपॉर्टेंट सबसे फाइनल है कि जब आप सेल्स टारगेट करते हैं दोस्तों, टारगेट करते हैं अपना या जो भी सेल्स करते हैं, that is important कि आपको जो पेमेंट का जो रियलाइजेशन है, पेमेंट का जो कलेक्शन है, वो बिल्कुल timely होना चाहिए दोस्तों, क्योंकि सारा सिस्टम रेवेन्यू पर डिपेंड करता है। अगर कंपनी के पास रेवेन्यू टाइम पर नहीं जाएगा तो आपका ग्रोथ रुक जाएगा, कंपनी का सब कुछ रुक जाएगा दोस्तों। तो कंपनी का जो एक्सपेंशन प्लान है, कंपनी की जो नए प्रोडक्ट लाने का प्लान है, या सैलरी या एक्सपेंस हुआ, टी ए डी ए, जितना आपको मॉनेटरी बेनिफिट मिलता है उसमें कहीं ना कहीं क्षति पहुंचती है, हानि पहुंचती है।
और आपका कंपनी का ग्रोथ रुकने का मतलब आपका ग्रोथ रुक जाएगा। इसलिए कंपनी के जो क्राइटेरिया है, जो सिस्टम है, कोई अगर कंपनी एडवांस में बिजनेस करती है एडवांस में कीजिए, कोई अगर अगर, अगर देती है 21 दिन का साइट तो 21 दिन पे पेमेंट दीजिए, 30 दिन तक 30 दिन पर, कोई 45 डेज तक 45 डेज पर, कोई 60 डेज पर 60 डेज पर। जिस तरह कंपनी क्राइटेरिया है, कंपनी को आपको रेवेन्यू टाइम पर जाना चाहिए। अगर पेमेंट कलेक्शन के बाद ही सेल्स माना जाता है, आप कितना भी सेल्स कर लेंगे, कंपनी के पास अगर पेमेंट कलेक्शन नहीं जाएगा दोस्तों, तो आप मान के चलिए कि आपने कुछ नहीं किया और कंपनी वहाँ सर्वाइव नहीं कर पाएगी, कंपनी रन, रन नहीं कर पाएगी। तो payment collection is the very very important factor. और फाइनली यही डिसाइड करता है कि आपका डेस्टिनेशन क्या हो सकता है, आप कितना आगे बढ़ सकते हैं। तो आप ASM के रूप में अगर आप टाइम पर पेमेंट भेजिएगा अपने एरिया का और टेस्टिंग को क्लियर रखिएगा ऑलमोस्ट, तो आपको RSM बनने के चांसेस हो जाते हैं और RSM आप बन जाइएगा। तो दोस्तों मोटा मोटी आज यही मान के चलिए कि लमसम 8 पॉइंट बताए हैं। नंबर 1 कि आपको subordinate से कभी मिक्सअप नहीं होना है। टारगेट वर्सेस achievement, आपका ट्रैक रिकॉर्ड 3 साल का अच्छा होना चाहिए, मोर देन 90% कम से कम। आपका report returns ओके होना चाहिए दोस्तों, टाइम पर डेडलाइन के अंदर होना चाहिए। आपका communication हमेशा मेडिकल रैप्स के साथ जो है या सीनियर्स के साथ भी जहां आप ऊपर भी कम्युनिकेट करते हैं, एक ब्लैक एंड वाइट में रिटर्न में कम्युनिकेट कीजिए ताकि उसका एक रिकॉर्ड रह सके और एक सिस्टम में रह सके कि आपने ऐसा communication किया। और आपके attrition रेट हाई नहीं होना चाहिए, attrition रेट कम होना चाहिए। आपको जितना कम रहेगा attrition रेट आपके लिए अच्छा है, आप अच्छे एरिया में ऐसे माने जाएंगे। और आपको incentives अर्न करना है और साथ में लड़के को अर्न करवाना है। Incentive is not only money, ये कंपनी का रिवार्ड है, कंपनी का रिकॉग्निशन होता है। और आपके मेडिकल रैप्स आपके अंडर में जितने हैं सबको एक अपग्रेडेशन प्रमोशन होना चाहिए। लड़के आगे बढ़ेंगे तभी आप आगे बढ़ पाइएगा। और आठवां इंपॉर्टेंट, फाइनली कंपनी के जो पेमेंट का जो रिलेशन है वो बिल्कुल टाइम पर होना चाहिए, कंपनी के सिस्टम के अनुसार होना चाहिए ताकि कंपनी को रेवेन्यू जा सके और कंपनी स्मूथ रन कर सके। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कुछ अगर पूछना चाहते हैं, कुछ बताना चाहते हैं, कुछ चाहिए जानना चाहते हैं तो आप कमेंट करें। हम एक एक कमेंट का रिप्लाई करते हैं और मैं वेट भी करता हूं कि आपका वैल्यूएबल कमेंट, आपका बहुमूल्य कमेंट आए और हमको भी कुछ मार्गदर्शन हो। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching this video.